Hello friends, welcome back to my channel SS Grow Vlogs. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी रहने वाली है वृंदावन पर। तो फ्रेंड्स चलिए आपको भी वृंदावन के दर्शन कराती हूँ। चलिए फिर ये देखिए फ्रेंड्स, ये है प्रेम मंदिर और ये वृंदावन में बहुत ही सुंदर मंदिर है वहाँ पे। ये देखिए काफ़ी नाम से प्रसिद्ध है ये, वहाँ पे काफ़ी अच्छा मंदिर है। और ये देखिए सामने ये इसका एंट्री गेट है और लाइटिंग में ये बहुत ही सुंदर लगने वाला। और ये देखिए पूरा एरिया बहुत अच्छे से बनाया हुआ है और इसमें भीड़ भी बहुत होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जिसने नहीं देखा, जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, वैसे तो आजकल सभी ने देखा है, कुछ ही लोग होंगे जिन्होंने नहीं देखा है। तो फ्रेंड्स देखिए ये लाइटिंग है चारों तरफ जो लगी होती है, आगे मैं दिखाऊंगी आपको पूरी लाइटिंग, अभी थोड़ी स्टार्टिंग है। तो ये फ्रेंड्स ये मंदिर शाम को चार बजे, मतलब सुबह शायद बारह बजे के बाद बंद हो जाता है, शाम को चार बजे के बाद ही ओपन होता है। तो ये देखिए पूरे मंदिर का नज़ारा, लाइटिंग अब ऑन होते जा रही है तो बहुत ही सुंदर लगता है। कभी भी आप जाइएगा तो फ्रेंड्स शाम को आप जाना, क्योंकि शाम को वहाँ देखने लायक बहुत ही सुंदर सुंदर चीज़ें होती हैं। दोपहर में तो यहाँ लाइटिंग वगैरह नहीं होती, तो नॉर्मल सी चीज़ें दिखती हैं। और फ्रेंड्स भीड़ बहुत ज़्यादा रहती है वहाँ पर, तो थोड़ा सा ध्यान से, ये नहीं है कि त्यौहार के टाइम पे भीड़ होती है, वहाँ हमेशा ही भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये मंदिर चारों तरफ उसका नज़ारा मैंने आपको दिखाया है। और ये देखिए फ्रेंड्स वहाँ पे छोटी छोटी झांकियाँ भी बनी हुई थी अलग अलग तरह की। और आगे मैं आपको दिखाऊंगी रोबोट झांकी भी वहाँ पर जो बनी हुई है। और यहाँ पे पंजाबी बाग में सेम ऐसे ही झांकियाँ बनती है। हर साल मेला जब लगता है जन्माष्टमी का तो वहाँ पर भी ऐसे ही झांकियाँ बनाई जा, ऐसी झांकी बनती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स ये जो कृष्ण जी को टोकरे में लेके जा रहे हैं, तो ये देखिए ये सारी रोबोट झांकी रहने वाली, ऊपर से ये वाटर फॉलिंग भी हो रही है देखिए। और ये जैसे लाइट सॉरी बिजली गरजती है, ये सब वहाँ पे अच्छे से दर्शाया हुआ था। बहुत ही सुंदर सी ये झांकी थी। और ये देखिए रोबोट झांकी है, ये कान्हा जी के पीछे ये भाग रही है माता <laughs> सॉरी यशोदा माता। तो देखिए चारों तरफ देखिए बहुत ही अच्छा लगता है, ये रियल लगता है जैसे रियल ही मतलब हम सामने देख रहे हैं, जो लाइव ही है और रोबोट ये लगती नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स आगे देखते हैं, फिर आगे कुछ और दिखाते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी रोबोट झांकी है और नाम मैं इनका भूल गई हूँ। तो ये देखिए, और काफ़ी मतलब भीड़ थी तो सबके हैंड नज़र आ रहे हैं, बड़ी मुश्किल से शूट हो पाया है ये। तो आप लोगों के लिए थोड़ा सा ही शूट किया था क्योंकि भीड़ ज़्यादा थी वहाँ पे। तो चलिए फिर आगे दिखाती हूँ आपको। ये देखिए फ्रेंड्स ये है गोवर्धन पर्वत जो अपनी फिंगर पर कृष्ण जी ने उठाए हुए हैं। और चलिए फिर मंदिर का फुल नज़ारा आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स फुल नज़ारा ऐसे लगता है पूरा मंदिर रात में। अब हो चुकी है पूरी नाइट, तो अब नाइट में जल गई है लाइट। तो ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर सा प्रेम मंदिर अब आपको देखने को मिल रहा है। चलिए फ्रेंड्स अंदर चलते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये अंदर का नज़ारा होगा मंदिर के अंदर का। तो मंदिर के अंदर भी बहुत ही खूबसूरत सी सजावट हो रखी थी वहाँ पे और बहुत ही सुंदर मंदिर लग रहा था। देखिए अभी आपको दर्शन भी कराएंगे, रुको ज़रा। ये देखिए, ये पूरा मंदिर देखिए पहले, और ये चारों तरफ से बहुत ही अच्छा बना हुआ था। ये देखिए, ये ऊपर जाने का रास्ता है फ्रेंड्स, और ये साइड में अभी ये देखिए, ये साइड से आने का रास्ता है। ये देखिए, एक तरफ से जाते हैं और दूसरी तरफ से आते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स दर्शन कर लीजिए आप भी। जय श्री राम और जय राधे राधे आप ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, मुझे ज़रूर बताइएगा कौन कौन राधा कृष्ण को मानते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये बीच का हॉल है जिसके अंदर तो एंट्री है नहीं, बाकी बहुत ही सुंदर सा बनाया हुआ है। ये देखिए, इसका बीच में ये झूमर भी है, बहुत ही आ, इतना सुंदर लुक इसका आ रहा था और लाइटिंग भी बहुत अच्छी थी वहाँ पर। तो ये देखिए, ये पूरे मंदिर का नज़ारा है। ये देखिए कितना सुंदर अंदर से मंदिर बनाया हुआ है, बहुत ही अंदर अच्छी सी सजावट वहाँ पे की हुई थी, बहुत ही अच्छा लग रहा था वहाँ पे। तो बैठ भी जा रहे थे लोग, बाग बैठे थे। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मुझे।